तो हेलो बच्चों, Nav aabha यूट्यूब चैनल के Board Aabha सेक्शन में स्वागत है बच्चों। तो बच्चों जैसे कि आप लोग बोल रहे थे कि हमको राजनीति शास्त्र का अगला लेंदी वाला क्वेश्चन का आंसर चाहिए बच, सर, तो मैंने यहाँ पे ले आया Solution बच्चों आप लोगों के लिए। तो देखिए ये Political Science का आपका सेट वन है, जैसा कि आपको पता होगा, और मैंने आपके सारे ऑब्जेक्टिव यहाँ पे करवा दिए। मैं इससे पहले बता दूं बच्चों कि बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़ पा रहे, जल्दी से जुड़ जाएं। नीचे लिंक दे दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाइए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से लिंक से जुड़ जाइए। अगर लिंक से नहीं जुड़ पाते हैं बच्चों तो नाम लिख के सर्च कीजिएगा, नाम लिख के देखिए जो दिख रहा है Board Aabha JAC Board, ये नाम लिख के आपको सर्च करना है Board Aabha JAC Board, और आपको इस तरह से नाम सर्च कीजिएगा तो वहां से मिल जाएगा। तो दोनों मतलब कि जाके ग्रुप से ज्वाइन कर लीजिए। और बच्चों अगर हमारे दो चैनल है, Nav aabha और Board Aabha, दोनों चैनलों को सब्सक्राइब करके रखिए। इसी तरह की important videos, important class, important lecture सभी यहाँ पे अपलोड किए जाते हैं, सभी नोट्स यहाँ पे दिए जा रहे हैं। तो आप जल्दी से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चों, दोनों चैनलों को, ठीक है। तो चलिए ऑब्जेक्टिव हम यहाँ तक ले चुके हैं। आपको मैं बता दूं फुल मार्क्स आपका कितना था, देख पा रहे होंगे हंड्रेड है और पास मार्क थर्टी थ्री है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से बच्चों आपका Subjective पर चलते हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों मैंने 40 नंबर तक आपको करवा दिया था, तो यहाँ पे 41 नंबर से चलते हैं और आपका दो दो मार्क्स का 10 क्वेश्चन है, 20 मार्क्स का आपका ये प्रश्न रहेगा। तो देखिए बच्चों गुट निरपेक्षता और तटस्थता में क्या अंतर है पूछा जा रहा है। What is the difference between non alignment, है ना, और न्यूट्रलिटी, ठीक है। तो चलिए बच्चों इसका Solution पर चलते हैं। तो देखिए बच्चे इसका Solution में यहाँ पे लिखा हुआ है गुट गुट निरपेक्ष और तटस्थता में अंतर यहाँ पे किया गया है। यह सकारात्मक सिद्धांत है और ये नकारात्मक सिद्धांत है। युद्ध व शांति के समय प्रयोग। अच्छा बच्चों मैं आपको बता दूं कि आप नोट कॉपी जरूर निकाल के रखिएगा और सारी चीजें नोट्स करते चलिएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे नोट नहीं करते हैं और बाद में दिक्कत होता है। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, लेकिन स्क्रीनशॉट लेके बाद में उसको जरूर नोट कॉपी में उतार लीजिएगा और सभी वीडियो को पूरा देखा कीजिए, ठीक है। बीच में छोड़ने की आदत बहुत खराब है क्योंकि एग्जाम आपका सामने है। केवल युद्ध के समय प्रयोग, ठीक है। गुट निरपेक्ष पालन करने वाला देश गुण व दोष के आधार पर अपनी प्रतिक्रिया देता है और तटस्थता पालन करने वाले देश किसी भी देश का ना समर्थन करता है ना विरोध। यह अपनी प्रतिक्रिया सार्वजनिक रूप से प्रकट करता है बच्चों, और ये पालन करने वाले युद्ध के समय उदासीन व चुप बैठा रहता है। तो ये इस तरह से आप पहला का आंसर लिख लीजिएगा बच्चों। चलिए दूसरा में चलते हैं, ये दो दो नंबर का है, तो दो नंबर में आप, मैंने थोड़ा सा लंबा ले लिया है, चार नंबर में भी आएगा तो आप उसको लिख लीजिएगा, और दो नंबर में आया है तो दो पॉइंट लिख के छोड़ दीजिएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ग्लासनोस्त से आप क्या समझते हैं, what do you mean by glasnost, ठीक है। तो चलिए हम इसको भी देख लेते हैं, ग्लासनोस्त से हम लोग क्या समझते हैं बच्चों। तो देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे लिख दिया है नोट्स में, मैंने अपना आपको सभी सारी चीज़ें बना दी थी ताकि आपको सारी चीज़ें आसानी से हो पाए। तो देखिए नोट्स में मैंने लिख दिया है ग्लासनोस्त एक सोवियत नीति थी जिसका उद्देश्य सोवियत रूस के सरकारी संस्थानों एवं क्रियाकलापों में खुलेपन एवं पारदर्शी पारदर्शिता को बढ़ाना था। इस नीति का संस्थापन मिखाइल गोर्बाचेव ने 80 के दशक में दसी अस्सी के दशक के उत्तरार्ध में किया। ठीक है बच्चों, तो इसको आप लिख लीजिए। ठीक है, चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों। क्या दिया हुआ है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है बच्चों, एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है। और सारी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। बहुत सारे बच्चे पूछ भी ये भी रहे हैं कि सर अभी जैसे कि मैंने दो नंबर वाला मैं लंबा बताया बच्चों, गुट निरपेक्षता और तटस्थता में, तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर इतना लंबा क्यों बताया। अरे भाई लंबा बता रहा हूँ तो चार नंबर में आएगा तो आप लिख सकते हैं ना, और दो नंबर में आएगा तो यही वाला काट के लिख दीजिएगा दो, आप समझ रहे होंगे। बाकी बच्चे तो बोल रहे हैं लेंदी बनाइए सर ताकि मैं छोटा अपने करके लिख सकता हूँ, तो आप ही के लिए फायदा है ना यार। और देखिए एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, चलिए यहाँ पे चलते हैं और सारी चीज़ों को नोट्स आप बनाते चलिएगा। तो ये मैंने करवा दिया। चलिए एमनेस्टी में चलते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, देखिए बच्चों पूरे अच्छे से मैंने बताया है और दो नंबर में आपको लिखना, छोटा करके लिख दीजिएगा। चार नंबर का मैंने यहाँ पे बना दिया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल लंदन के एक गैर अधिकारी संगठन है जिसका मुख्य फोकस मानव अधिकार अधिकारों पर है। संगठन के मुताबिक इसके समूचे विश्व में सत्तर लाख से अधिक समर्थक और सदस्य है। बस इतना ही लिख दीजिएगा दो नंबर में, चाहे यहाँ एक लाइन और जोड़ दीजिएगा। इस संगठन के अनुसार विश्व में हर व्यक्ति को मानवीय अधिकारों का इस्तेमाल करने का अधिकार है। इतना ही लंबा लिखिएगा, आपको लंबा लिखने की जरूरत क्या है। लेकिन अगर लंबा में आपको लिखना है चार नंबर का आएगा तो लक्ष्य भी लिख सकते हैं। देखिए लक्ष्य क्या होता है, एमनेस्टी प्राथमिकता, एमनेस्टी का प्राथमिक निशाना सरकार होती है, लेकिन वह गैर सरकारी संस्थानों में निजी व्यक्तियों के बाबत भी रिपोर्ट प्रकाशित करती है। और सारी के नोट्स बनाते चलिएगा। इनके छह महत्वपूर्ण एमनेस्टी कार्य करती है बच्चों, देख लीजिए, है ना। ये इन छह चीजों पर कार्य करती है, आपको देख लेना है। महिलाओं, बच्चों, अल्पसंख्यक एवं स्वदेशी अधिकारों पर उत्पीड़न को अंत करने पर, मृत्यु की सजा उन्मूलन, है ना, शरणार्थियों का अधिकार, अंतरात्मा के कैदियों के अधिकार और मानवीय गरिमा के संरक्षण। तो इस तरह से मैंने लंदी भी बना दिया बच्चों ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। डोकलाम विवाद क्या था बच्चों, यहाँ पर 44 नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। चलिए हम डोकलाम विवाद पर चलते हैं। तो डोकलाम विवाद अभी सब, सबसे रिसेंट में हुआ था बच्चों, तो आप सभी को मालूम ही होगा डोकलाम विवाद क्या था। यहाँ पे चीन और इंडिया को लेकर झगड़ा था बच्चों। देख रहे हैं डोकलाम एक पठार है जो भूटान के हाहाट घाटी, भारत के पूर्व सिक्किम जिला के और चीन के यदोंग काउंटी के बीच में है। यह एक ट्राई जंक्शन है, याद रखिएगा, जहां भारत, चीन और भूटान की सीमा मिलती है। यह ट्राई जंक्शन भारत के नाथुला पास से मात्र 15 किलोमीटर की दूरी पर है और डोकलाम को भूटान और चीन दोनों अपना क्षेत्र मानते हैं। भारत डोकलाम को भूटान का हिस्सा मानता है। तो भूटान और चीन की लड़ाई है बच्चों, लेकिन इंडिया भूटान का साथ देना चाहता है। चलिए बच्चों अगले प्रश्न पर देखते हैं क्या दिया हुआ है। भारत के दो राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के नाम यहाँ पे लिखने बच्चों। भारत के दो राष्ट्रीय राजनीतिक दलों के नाम चलिए देख लेते हैं कौन कौन से हैं। तो देखिए भारत राजनीतिक दल का नाम आपको यहाँ से सिर्फ लिख देना है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर चार नंबर में आए कि वर्तमान में भारत राष्ट्रीय की दलों की संख्या कितनी है, तो 2016 से पहले छः को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता मिली थी। 2016 में सलाह 2016 में ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस को भी राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त की गई है बच्चों। ठीक है, मैं पूरा लेंदी में समझा दे रहा हूँ। तो छह पार्टी यहाँ पे से कोई भी पार्टी लिख दीजिए। और एक चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये इसलिए मैंने ये डाल दिया है कि राष्ट्रीय दल का दर्जा कैसे दिया जाता है, कैसे दिया जाता है बच्चों देख लीजिए, ये भी पूछा जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे करवा दिया हूँ। तो एक मान्यता प्राप्त पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा, ये सभी लिखने नहीं है दो नंबर में, लेकिन करा दे रहा हूँ ताकि अगर लेंदी में आवे तो आप लिख दीजिएगा। ये सारे प्रश्न अगर आए तो लिख दीजिएगा। यदि वह निम्नलिखित तीन रूप तीन का तीन में से किसी एक शर्त को पूरा करती है, तीन में से किसी एक शर्त को भी पूरा करेगी तो पार्टी बन जाती है बच्चों। ठीक है, तो इसको लिख लीजिएगा।
नोट कर लीजिए, यदि कोई पार्टी कम से कम तीन विभिन्न राज्यों को मिलाकर लोकसभा की दो परसेंट सीट जीतती है तो, है ना, कम से कम ग्यारह सीट। यदि कोई पार्टी चार लोकसभा सीटों की अलावा लोकसभा एवं विधानसभा चुनाव में चार राज्यों में छः परसेंट वोट प्राप्त करती है, या कोई पार्टी चार या चार से अधिक राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी के रूप में मान्यता रखती है। इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ, इसको भी आप नोट्स कर लीजिएगा। ये भी पूछता है कि राजनीतिक दल बनने के, राष्ट्रीय दल बनने के लिए क्या। अब देखिए एग्जाम में आपको अभी, अभी यहाँ पे मॉडल में ये दिया है, और हो सकता है वहाँ पे एग्जाम में थोड़ा सा घुमा के ही दे दे कि राष्ट्रीय राजनीतिक दल बनने की क्या मतलब की जरूरत है, क्या होना चाहिए। दूसरी दुनिया का अभिप्राय क्या है बच्चों, चलिए हम देख लेते हैं इंग्लिश में क्या दिया हुआ है कि what is meant by second world. ठीक है, तो देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे लिख दिया बहुत ही अच्छे तरीके से कि पूर्वी यूरोप के अनेक देशों ने अपनी सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था को सोवियत संघ के समाजवादी प्रणाली की तरह ढाल दिया है ना। इन्हें इस समाजवादी खेमे का देश या दूसरी दुनिया कहते हैं। तो दो नंबर में आराम से इसको लिख दीजिएगा बच्चों, अच्छे से कर लिख लीजिए। अगला देखिए बच्चों क्या पूछ रहा है, भारत में आपातकाल किस प्रधानमंत्री द्वारा लागू किया गया तथा यह किस वर्ष में लागू किया गया। बहुत ही आसान है, इंदिरा गांधी जी के समय में हुआ था, आपको पता ही होगा। तो देखिए बच्चों मैंने यहाँ लिख दिया है तत्कालीन प्रधानमंत्री, तत्कालीन अभी आप नहीं लिखिएगा, डायरेक्ट आप लिखिएगा यहाँ से, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा भारत में 1975 में लगाया गया आपातकाल था। ठीक है, यह लोकतांत्रिक इतिहास की सबसे बड़ी घटना है। ठीक है बच्चों, चलिए अगले चलते हैं। अगला देखिए पूछ रहा है क्या बच्चों कि एक ध्रुवीय विश्व से आप क्या समझते हैं। देखिए बच्चों एक ध्रुवीय विश्व यहाँ पे दो नंबर में पूछा हुआ है और यहीं यहीं पे यहाँ पे फिर चार नंबर में भी पूछा हुआ है। देखिए मैं दिखा देता हूँ। देखिए एक ध्रुवीय विश्व से आप क्या समझते हैं, तो यही चलते मैं लंबा करा देता हूँ, तो बच्चे लोग समझते नहीं है कि लंबा मैं करा दूंगा तो छोटा वाला खुद कर दीजिएगा। ठीक है, लंबा में इसलिए आंसर लिखा हुआ रहता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे लंबा पे लिख दिया, चार नंबर में भी आप लिख सकते हैं, दो नंबर में छोटा करके लिख लीजिएगा। तो दोनों का आंसर एक ही जगह में मैं करवा दे रहा हूँ। एक ध्रुवीय व्यवस्था से अभिप्राय ऐसी विश्व व्यवस्था से है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र पर केवल मात्र एक ही शक्ति विद्यमान हो। ऐसी महाशक्ति न केवल विश्व राजनीति और विश्व समुदाय का नेतृत्व करती है, बल्कि उसे अपने प्रभाव से तोड़ने उसे अपने प्रभाव से तोड़ने मरोड़ने का भी प्रयत्न करती है ताकि उस व्यवस्था को अपने अनुसार संचालित किया जा सके। एक ध्रुवीय व्यवस्था कहलाती है। दो नंबर में बस उतना ही लिखना है, चार नंबर में पूछेगा तो पूरा लिख देना। ऐसी विश्व व्यवस्था उन्नीस सौ इक्यानवे के पश्चात सोवियत संघ के विघटन के पश्चात उत्पन्न हुई थी, है ना। सोवियत संघ के विघटन के पश्चात विश्व में अमेरिका के समान आर्थिक, सैनिक, राजनीतिक पक्ष से कोई भी सख्त देश शक्तिशाली नहीं रह गया था। इसलिए राष्ट्र संयुक्त राज्य अमेरिका एक महाशक्ति के रूप में उभरा और राजनीति को प्रभावित करने लगा था। ठीक है बच्चों, थी एक ध्रुवीय व्यवस्था में आपको पता होगा कि यूएसए जो अमेरिका है उसका बहुत ही बड़ा महत्व हो गया है। देखिए बच्चों कांग्रेस सिंडिकेट का अर्थ क्या है, फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में मैं आ गया हूँ, दो नंबर में आया था। चलिए कांग्रेस सिंडिकेट क्या है यहाँ से देख लीजिए बच्चों। कांग्रेस सिंडिकेट क्या है बच्चों, कांग्रेस के भीतर सिंडिकेट का अर्थ है सिंडिकेट कांग्रेस के भीतर है ना ताकतवर व प्रधान प्रभावशाली नेताओं का समूह था। इस समूह के नेताओं पार्टी के संगठन पर नियंत्रण था। सिंडिकेट में मद्रास के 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 कामराज, मुंबई के एस के पाटिल, मैसूर के एस निजम निजलिंगप्पा, है ना, देख लीजिए आंध्र प्रदेश के एन संजीव रेड्डी, पश्चिम बंगाल के अतुल्य घोष तथा बिहार के के बी सहाय जैसे दिग्गज नेता शामिल थे। ठीक है, अब लास्ट में देखिए बच्चों क्वेश्चन क्या है कि आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे। पचास नंबर क्वेश्चन में यही है। तो आपको सभी को पता होगा कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अंठावन तक सेवा करने वाले स्वतंत्र भारत के पहला शिक्षा मंत्री कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, मौला मौला मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ से लेंदी वाला क्वेश्चन थोड़ा सा शुरू हो गया बच्चों। आपके पास पांच प्रश्न है, सभी चार चार नंबर के, देख लीजिए। और और में सभी का प्रश्न दिया हुआ है, तो क्वेश्चन ज़्यादा भारी नहीं है, बहुत ही आसान है, क्योंकि और और में करके प्रश्न दिए हुए हैं। दोनों में से किसी एक को बनाना है और चार क्वेश्चन है पाँच पाँच नंबर के, बीस मार्क्स के यहाँ पे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सोवियत प्रणाली क्या है, देखिए what was Soviet प्रणाली, ये सिस्टम, सोवियत सिस्टम क्या था, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों सोवियत प्रणाली क्या थी, यहाँ पे पूरा अच्छे से मैंने लिखा है कि रूस में हुई 1917 की समाजवादी क्रांति के बाद समाजवादी सोवियत गणराज्य यूएसएसआर का निर्माण हुआ, जिसका उद्देश्य एक समतामूलक साम्राज्य की समाज की स्थापना करना था, जिसमें पूंजीवाद व निजी संपत्ति का अंत करके समानता पर आधारित समाज की रचना करना था। इसी व्यवस्था को सामाजिक सोवियत प्रणाली कहा गया। इसकी विशेषताएं चलिए पढ़ लेते हैं बच्चों। संपत्ति पर राज्य का स्वामित्व और निजी संपत्ति की संस्था को समाप्त कर उसे पूर्ण राज्य के अधिकार में क्षेत्र में रखा गया। राज्य का नियंत्रण, वितरण प्रणाली भी आप पढ़ सकते हैं बच्चों, है ना। वितरण प्रणाली भी मैंने लिख दिया, यहाँ से देख लीजिएगा। और वितरण व्यवस्था भी सरकार के हाथों में थी। तो ये सारी चीज़ों को आप नोट कर लीजिए, ठीक है। राज्य और पार्टी की संस्था को प्राथमिकता, अर्थव्यवस्था व संसाधन, तो चार ही चीज़ें मैंने लिखी है। आप इसमें से कुछ चीज़ें कट कर सकते हैं, जैसे चार नंबर में तो इतना लंबा नहीं लिखिएगा, ठीक है। दो चार दो तीन चीज़ें कट कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत आपको एग्जाम में नहीं होगी। देखिए बच्चों पंचशील के सिद्धांतों को लिखना था, write the principles of Panchsheel. तो चलिए इसका सॉल्यूशन पर चलते बच्चों की पंचशील के सिद्धांत क्या क्या हैं। तो देखिए लिख दिया बच्चों मैंने, पंचशील के पांच सिद्धांतों का प्रतिपालन भी भारत की शांति प्रियता का घोतक है। उन्नीस सौ चौवन के बाद से भारत की विदेश नीति को पंचशील के सिद्धांतों से एक नई दिशा प्रदान की गई। पंचशील से अभिप्राय क्या है बच्चों, देखिए यहाँ लिखा हुआ है आचरण के पांच सिद्धांत, जिस पर बौद्ध धर्म में ये व्रत एक व्यक्ति के लिए होते हैं, उसी प्रकार आधुनिक पंचशील के सिद्धांतों द्वारा राष्ट्रों के लोग राष्ट्रों के लिए दूसरे के साथ आचरण के संबंध निश्चित किए गए हैं। ये सिद्धांत निम्नलिखित प्रकार से एक दूसरे की प्रादेशिक अखंडता, सर्वोच्च सत्ता के लिए पारस्परिक समानता की सम्मान की भावना, अनाक्रमण। अब यहाँ से देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे पांचों लिख दिया है, देख लीजिए। एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, समानता एवं पारस्परिक लाभ तथा शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते बच्चों। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे अगला देखिए बच्चों पूछ रहा है बावन नंबर क्वेश्चन में आ गया है कि पाकिस्तान की राजनीति में सेना का क्या भूमिका है, उसको वर्णन करना था बच्चों। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया, एक बार पढ़ लीजिएगा बच्चों आप अच्छे से, और इसका नोट्स भी बना लीजिए। पाकिस्तानी सेना अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित की गई ये सेना पाक में सबसे ज़्यादा ताकतवर है और वो पाक की राजनीति में अहम भूमिका निभाती है। इतना ही नहीं, लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार के प्रधानमंत्री भी सैन्य ताकत के सामने कम ताकतवर है।
ठीक है, पाकिस्तान की संविधान की बनावट ही ऐसी है कि जिसमें सेना की भूमिका को अहमियत दी गई है। ठीक है बच्चों, और पाकिस्तान में शुरू से ही राजनीतिक संस्थागतकरण कम था, जिससे सेना एक महत्वपूर्ण राजनीतिक खिलाड़ी बन गई। आपको पता होगा वहाँ पे अगर सेना चाहेगी तो सरकार भी गिरा देती है। ठीक है, पाकिस्तान के इतिहास का एक प्रारंभिक हिस्सा निरंतर परिवर्तन और महल की साजिशों द्वारा चिन्हित किया गया था, जिसके परिणामस्वरूप वहाँ बहुत सारे राजनीतिक अराजकता हुई, जिसने सेना को आसानी से हस्तक्षेप करने में सक्षम बनाया। ये एक बहुत ही गलत सिस्टम है बच्चों, जिसमें सेना चाहेगी तो सरकार जब चाहेगी तब गिरा देगी। तो इस तरह से सरकार के अगर सेना के मन में खोट आती है, बात के माने में कह रहा हूँ मैं, ध्यान से समझिएगा, तो जो लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार है, जिसको वोट देकर आदमी ने चुना है, जो अच्छा सरकार है, उसको भी गिरा सकती है। अब अगला देखिए बच्चों क्या पूछ रहा है कि विविधता में एकता से आप क्या समझते हैं, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, इसका मीन मीनिंग क्या है। चलिए देख लेते हैं अच्छे से, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने किया बच्चों, देख लीजिए। विविधता में एकता समाज के लगभग सभी पहलुओं में पूरे देश में संपूर्ण मजबूती और संपन्नता का साधन बनता है। अपनी रीति रिवाज और विश्वास का अनुसरण करने के द्वारा सभी धर्मों के लोग अलग तरीकों से पूजा पाठ करते हैं, बुनियादी एकरूपता के अस्तित्व को प्रदर्शित करता है। विविधता में एकता विभिन्न असमानताओं की अपनी सोच से परे, देख रहे हैं, लोगों के बीच भाईचारे और समरसता की भावना को बढ़ावा देता है। बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा हुआ है बच्चों, अच्छे से देख लीजिए, पूरी याद रहेगी तो आपको कुछ ना कुछ। मैं लंबा क्वेश्चन इसलिए बताता हूँ लंबा करके ताकि आप छोटा में उसको तो याद ही रह जाएगा। बात माने अगर दस लाइन का आपने बच्चों किसी ऐसे को याद किया है तो कम से कम पाँच लाइन तो आप लिख लेंगे ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि लंबा याद कीजिए ताकि छोटा आप लिख लें। भारत अपनी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के लिए प्रसिद्ध है, जो कि विभिन्न धर्मों के लोगों के कारण है। अपने हित और विश्वास के आधार पर विभिन्न जीवन शैली को अलग अलग संस्कृति के लोग बढ़ावा देते हैं। ये दोबारा से विभिन्न पेशेवर क्षेत्रों में जैसे संगीत, कला, नाटक, नृत्य, पाठशाला, मूर्तिकला आदि में वृद्धि को बढ़ावा देते हैं। बच्चों, लोगों की आध्यात्मिक परंपरा उन्हें एक दूसरे के लिए अधिक धर्मनिष्ठ बनाती है। सभी भारतीय धार्मिक लेख लोगों की आध्यात्मिक समझ का महान साधन है। लगभग सभी धर्मों में ऋषि, महर्षि, योगी, पुजारी, फादर आदि होते हैं जो अपने धर्म ग्रंथों के अनुसार अपनी आध्यात्मिक आध्यात्मिक परंपरा का अनुसरण करते हैं। ठीक है, तो बच्चों बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि स्किप कर करके वीडियो देखते हैं, सिर्फ क्वेश्चन का आंसर लिख लेते हैं, हमको पता चल रहा है, लेकिन वैसे आपको नहीं करना है, सारी चीज़ों मैं बता रहा हूँ उसको सुनते जाना है, इससे आपको क्या पता चलेगा कि कौन सा वीवीआई क्वेश्चन है वो आपको करते जाइएगा। ठीक है, वैसा नहीं है कि स्किप करके देखना है। अगला देखिए बच्चों, यहाँ से तिरपन नंबर क्वेश्चन सही शुरू हो गया। विलय पत्र किसे कहते हैं, है ना, what do you mean by what is instrument of accession. चलिए देख लेते हैं। देखिए बच्चों, दो या दो से अधिक संस्थान का एक हो जाना विलय कहलाता है। संस्था विलय के लिए पत्र, है ना, मजबून तैयार किया जाता है जिसे विलय पत्र कहते हैं बच्चों। जम्मू और कश्मीर के भारतीय संघ का अधिमिलन का एक पत्र एक विलय पत्र है जिस पर जम्मू और कश्मीर सियासत के महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हस्ताक्षर किए थे। देखिए बच्चों, मैं यहाँ पे एक बात बता दूं कि जम्मू कश्मीर में जो हुआ था उस केस को थोड़ा सा और लेंदी करके लिख दीजिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा, दो चार लाइन और जोड़ दीजिएगा। ठीक है, जो आपको विलय हुआ था जम्मू कश्मीर में हरि सिंह का कहानी आपने तो पढ़ा ही होगा। चलिए अगला देख लेते हैं बच्चों, आतंकवाद के विरुद्ध अमेरिका के विश्वव्यापी युद्ध का वर्णन करना है बच्चों। ठीक है, चलिए देखिए बच्चों, यहाँ पे आतंकवाद के खिलाफ अमेरिका के कई विश्वव्यापी व्यापी लड़ाई जो लड़ा है उसमें से मैंने चार लिख दिया है बच्चों। खाड़ी युद्ध, अफगानिस्तानों में अफगानिस्तान में तालिबानों के शासकों का अंत, इराक पर आक्रमण, नाटो के सैनिकों द्वारा भोज। तो आपको क्या करना है बच्चों, ये चारे के चारों के बारे में दो दो लाइन और ऐड कर देना है, ठीक है। ये आपके काम है, मैं बाकी सभी चीज़ें तो करा ही दिया हूँ, सिर्फ ये वाला क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ कि ये चारों क्वेश्चन का खाड़ी युद्ध करके जैसे नीचे डैश देके दो लाइन लिख देना है, इसको डैश करके दो लाइन, इसको दो लाइन करके आठ लाइन और जोड़ दीजिएगा तो आपका लेंदी हो जाएगा, ठीक है। या इनमें से तीन भी लिख दीजिएगा तो चल जाएगा, चार नंबर का है। अगला देखिए बच्चों क्या पूछ रहा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बिहार आंदोलन का वर्णन करें बच्चों। बिहार में जो आंदोलन हुआ था बहुत ही लंबा मैंने लिख दिया है, आप देख लीजिए एक बार, ठीक है। उन्नीस सौ अठारह मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को क्या हुआ था, पटना में छात्रों युवकों द्वारा आंदोलन शुरू किया गया था। इसे बाद में जेपी का नेतृत्व मिला था बच्चों। अगर उस दिन की बात करें तो अठारह मार्च के दिन विधानमंडल की सत्र की शुरुआत होने वाली थी। अब बहुत ही लंबा मैंने लिखा है, तो आप ये कीजिएगा एक काम कि इसमें से जो आपको घटनाक्रम को याद रखना है, हो सकता है पाँच नंबर में पूछ दे, इसमें दो तीन क्वेश्चन आपका कवर हो जाएगा। गुजरात से शुरू हुआ था बच्चों, या मतलब कि जो हुआ था विद्रोह, तो गुजरात वाला भी पूछेगा तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा। आप देख लीजिए एक बार पढ़ के, मैं इतना लंबा पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, आप खींचते जाइए, है ना। और उसके बाद लास्ट में ये पेज है, तो ठीक है बच्चों। तो देख रहे होंगे बिहार के मुख्यमंत्री अब्दुल गफ्फार से इस्तीफे, बहुत ही लेंदी में बताया है, तो आप पूरा एक बार पढ़ लीजिए, तो इससे क्या होगा आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, एक ध्रुवीय विश्व से आप क्या समझते हैं, यह मैंने आपको ऊपर करा दिया बच्चों, चार नंबर का दो नंबर का उसी से लिख लेना था, करवा दिया। फिफ्टी नाइन फाइव नंबर में चलिए बच्चों देखते हैं लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की भूमिका क्या। देखिए मैं भी बता रहा था ना कि राष्ट्रीय राजनीतिक दल कैसे बनते हैं, उसका क्वेश्चन करवा दिया। उसी तरह राजनीतिक दलों की भूमिका क्या है, तो एक क्वेश्चन एक दूसरे जैसा जुड़ के आते हैं, इसलिए मैंने वहाँ पे भी बता दिया था कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय दल बनने के लिए क्या होना जरूरी है। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया मैंने बच्चों कि लोकतंत्र में राष्ट्रीय दलों की विशेष भूमिका होती है। ये लोकतंत्र में अपनी भूमिका निम्नलिखित रूप से अदा करते हैं। राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं और यह कोशिश करते हैं कि चुनाव में उनके उम्मीदवार की जीत हो। ये राजनीतिक दल, देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, देश में व्याप्त समस्याओं को जनता के सामने रखकर जनता में जागरूकता पैदा करते हैं बच्चों, है ना। राजनीतिक दल देश के कानून निर्माण में भूमिका निभाते हैं बच्चों। राजनीतिक दल मतदाताओं के सक्षम अपनी छवि बनाते हैं बच्चों, है ना। राजनीतिक दल चुनाव लड़कर सरकार गठित करते हैं। चुनाव में हारने वाले दल विपक्ष की भूमिका अदा करते हैं। इस प्रकार से सरकार पर क्या लगती है बच्चों, अंकुश लगती है। राजनीतिक दल जनता को अपने भाषणों के माध्यम से सरकार की नीतियों से परिचित कराते हैं, जिससे जनता को राजनीतिक शिक्षा प्राप्त होती है। और देखिए बच्चों, सरकारी दल कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाने का कार्य करती है। अब देखिए बच्चों, लास्ट क्वेश्चन क्या बचा हुआ है, प्रिवी पर्स से आप क्या समझते हो, what do you mean by privy purse, देख लीजिए लास्ट क्वेश्चन है इसका। तो देखिए बच्चों, इसका भी मैंने पूरा अच्छे से डिटेल में लिख दिया है, तो इसको एक बार पढ़ लीजिए प्रिवी पर्स क्या है।
ठीक है, तो इसको एक बार अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा बच्चों। प्रिवी पर्स क्या है मैं एक बार बता देता हूँ। राजभत्ता, निजी कोष, प्रिवी पर्स किसी संवैधानिक या लोकतांत्रिक राज्य राजतंत्र में राज्य की स्वायत्त शासक एवं राज्य परिवार को मिलाने वाली विशेष धनराशि को कहा जाता है। उसके बाद मैंने डिटेल दी है, तो डिटेल को आप अच्छे से पढ़िएगा और ज़रूर पढ़िएगा, लिख लीजिए यहाँ से। देखिए दोनों लाइन में, दोनों पेज में मैं रोल कर दे रहा हूँ, तो दोनों से देख के लिख लीजिए। और आज मैं वीडियो में इतना ही रखता हूँ बच्चों, है ना। उसके बाद आगे के वीडियो में पार्ट थ्री में मैं कंप्लीट कर दूंगा। अब ज़्यादा क्वेश्चन बचा हुआ भी नहीं है, चार क्वेश्चन सिर्फ बचा हुआ है। तो मैंने अधिकतर पार्ट को मैंने यहाँ पे कवर कर दिया। आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया। वीडियो को पसंद आया तो बच्चों हमारे चैनल Nav aabha और Board Aabha को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की जानकारी यहाँ पे मिलती रहेगी और आप जितने ज़्यादा वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे हमें उतना अच्छा लगेगा और ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा, है ना। तो आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के लिए बस इतना ही बच्चों। आपके आने वाले आगामी एग्जाम के लिए बच्चों हमारे Nav aabha और Board Aabha परिवार की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।